हेलो दोस्तों, स्टडी विद वीना राणा में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, मैं आज जो टॉपिक लेके आई हूँ वो है हिंदी साहित्यकार के प्रमुख पुरस्कारों में से एक पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार। साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी बहुत बार क्वेश्चन आते हैं पेपर में, तो चलो जानते हैं साहित्य अकादमी पुरस्कार के बारे में कुछ फैक्ट्स। सबसे पहले तो इसकी स्थापना जो हुई वो है 12 मार्च उन्नीस सौ चौवन में हुई। और जो प्रथम साहित्य का साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया वो दिया गया माखनलाल चतुर्वेदी को, उनकी रचना हिम तरंगिणी पे। और जो अंतिम पुरस्कार दिया गया वो है नंद किशोर आचार्य को। फिर पुरस्कार पुरस्कार में क्या मिलता है, ठीक है, तो साहित्य अकादमी पुरस्कार में ताम्रपत्र व एक लाख की धनराशि मिलती है। और ये मिलता है कितनी भाषाओं में, चौबीस भाषाओं में। चौबीस भाषाओं में से जो आठ अनुसूची की भाषाएँ हैं प्लस राजस्थानी और अंग्रेजी, चौबीस बाईस तो जो आठवीं अनुसूची में भाषाएँ हैं हमारे संविधान में, बाईस भाषाएँ वो हो गई, और दो कौन कौन है, राजस्थानी और अंग्रेजी। तो ये था हिंदी साहित्य अकादमी का संक्षिप्त परिचय। चलो अब जान देखते हैं कि उन्नीस सौ चौवन में ये शुरू हुआ और आज तक किस किस को कि, उनकी किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। इसमें है वर्ष है, लेखक है और उनकी कृति है जिस पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ। सबसे पहले 1955 में मिला है माखनलाल चतुर्वेदी जी को, उनकी रचना हिम तरंगिणी पे। ये याद रखना है क्योंकि सबसे फर्स्ट रचनाएं बहुत बार पूछी जाती है कि माखनलाल चतुर्वेदी को किस रचना पे साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला या किस वर्ष मिला। तो सबसे पहले उन्नीस सौ चौवन में ये इसकी स्थापना हुई, लेकिन 1955 में इसका पहला पुरस्कार मिला, ठीक है। फिर नेक्स्ट है उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ छप्पन में मिला वासुदेव शरण अग्रवाल को, उनकी रचना पद्मावत संजीवनी पे। फिर है उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सत्तावन में मिला आचार्य नरेंद्र देव को, उनकी रचना बौद्ध धर्म दर्शन पर। अगला है उन्नीस सौ अट्ठावन, उन्नीस सौ अट्ठावन राहुल सांकृत्यायन जी को मिला, इनकी फेमस रचना मध्य एशिया का इतिहास। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको याद रखना आप सब। फिर है उन्नीस सौ पचास को मिला रामधारी सिंह दिनकर जी को, उनकी रचना संस्कृत के चार अध्याय। ये भी काफ़ी बार पेपर में पूछा गया है, रामधारी सिंह की रचना संस्कृत के चार अध्याय पे साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। फिर मिला 1960 सुमित्रा नंदन पंत जी को, किस रचना पे, कला और बूढ़ा चांद पे। दोस्तों अगली है उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ इकसठ में मिला भगवती चरण वर्मा को, उनकी रचना भूले बिसरे चित्र पे, ठीक है। फिर उन्नीस सौ बासठ का साल ऐसा था उसमें साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी में किसी को भी नहीं मिला, तो ये खाली रह गया उन्नीस सौ बासठ का। फिर उन्नीस सौ तिरसठ में जो मिला अमृत राय को मिला, उनकी रचना कलम का सिपाही, कलम का सिपाही प्रेमचंद्र पे लिखा है इन्होंने, कलम का सिपाही, प्रेमचंद्र की जीवनी। फिर उन्नीस सौ चौंसठ में मिला सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी को मिला, उनकी रचना आँगन के पार द्वार। फिर नेक्स्ट है उन्नीस सौ पैंसठ में मिला डॉक्टर नगेंद्र को उनकी रचना रस सिद्धांत पे जो की विवेचना थी। ये भी काफ़ी बार पेपर में पूछ लिया गया है कि रस सिद्धांत किसकी रचना है। फिर उन्नीस सौ छियासठ में मिला जैनेन्द्र कुमार को उनकी रचना मुक्तिबोध, जो कि एक उपन्यास था। फिर उन्नीस सौ सड़सठ मिला अमृत लाल नागर को, इनकी रचना है अमृत और विष। दोस्तों, अमृत और अमृत से याद रखना कि अमृतलाल नागर की रचना है अमृत और विष, ठीक है, अपने नाम से स्टार्ट की उन्होंने अपनी रचना। फिर उन्नीस सौ अड़सठ में मिला हरिवंश राय बच्चन। हरिवंश राय बच्चन को मिला दो चट्टाने। दो चट्टाने याद रखना किसकी है, हरिवंश राय बच्चन की। फिर उन्नीस सौ उनहत्तर को मिला श्रीलाल शुक्ल को, उनकी रचना राग दरबारी पे। नेक्स्ट है उन्नीस सौ सत्तर में जो मिला रामविलास शर्मा को मिला। रामविलास शर्मा की रचनाएँ भी काफ़ी बार पेपर में पूछ ली जाती है कि निराला की साहित्य साधना किसकी रचना है, तो वो है रामविलास शर्मा, जिन जिस पर इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला उन्नीस सौ सत्तर। फिर नेक्स्ट है उन्नीस सौ इकहत्तर में मिला नामवर सिंह को, उनकी रचना कविता के नए प्रतिमान, ठीक है, ये याद रखना कविता के नए प्रतिमान है नामवर सिंह। फिर उन्नीस सौ बहत्तर का साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला भवानी प्रसाद मिश्र को, उनकी कृति बुनी हुई रस्सी पे। फिर उन्नीस सौ तिहत्तर को मिला हजारी प्रसाद द्विवेदी को, उनकी रचना आलोक पर्व को। दोस्तों ये जो रचनाएँ हैं, जो पुरस्कृत हो रही रचनाएँ, ये काफ़ी बार पेपर में आती है। ये ऐसी रचनाएँ हैं कि जिनमें से हमेशा क्वेश्चन बनता ही बनता है, क्योंकि ये काफ़ी फेमस हो रखी होती है रचनाएँ, और जो पुरस्कृत भी है तो वो उनके चांस बनते हैं आने के। नेक्स्ट है उन्नीस सौ चौहत्तर का साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला शिवमंगल सिंह सुमन को, उनकी रचना मिट्टी की बारात पे। फिर है उन्नीस सौ पिचहत्तर का साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है भीष्म साहनी को, उनकी रचना है तमस। फिर छिहत्तर में मिला यशपाल जी को, यशपाल जी की रचना है तेरी मेरी उसकी बात। फिर नेक्स्ट है उन्नीस सौ सतहत्तर को मिला शमशेर बहादुर सिंह, शमशेर बहादुर सिंह की रचना है चुका भी हूँ मैं नहीं, चुका भी हूँ मैं नहीं, उनकी रचना थी, ठीक है। फिर उन्नीस सौ अठहत्तर को मिला भारत भूषण अग्रवाल को, उनकी रचना उतना वा सूरज है। फिर नेक्स्ट है उन्नीस सौ उनासी सुदामा पांडे धूमिल को, काफ़ी फेमस रचना है इनकी, कल सुनना मुझे, ये भी काफ़ी बार पेपर में पूछी गई है। फिर नेक्स्ट है उन्नीस सौ अस्सी में मिला कृष्णा सोबती को, जिंदगी नामा उपन्यास है इनका कृष्णा सोबती। दोस्तों कृष्णा सोबती को कृष्णा सोबती को ज्ञानपीठ पुरस्कार भी मिला है। उनकी आजीवन हिंदी में अपने योगदान के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार और जिंदगी नामा भी मिला है, ठीक है। जिंदगी नामा पे साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला है। जिंदगी नामा क्या था इनका? उपन्यास था, तो ये भी याद रखना। जिंदगी नामा काफ़ी बार पूछ लेता है, जिंदगी नामा किसकी रचना है, तो वो है कृष्णा सोबती के। दोस्तों इसे इस तरह से भी याद रखना कि कृष्ण के नाम अपनी ज़िंदगी कर दी, तो ये है ज़िंदगी नामा कृष्ण सोबती की, ठीक है। फिर उन्नीस सौ इक्यासी का साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला त्रिलोचन को, इनकी रचना ताप के ताए हुए दिन। फिर उन्नीस सौ बयासी का साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला हरिशंकर परसाई को, उनकी रचना विकलांग श्रद्धा का दौर। फिर उन्नीस सौ तिरासी का है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, उनकी रचना खूंटियों पर टंगे लोग, ये भी ग्रुप सी में एक बार पूछ लिया गया था, खूंटियों पर टंगे हुए लोग किसकी रचना है। और इनको ये पुरस्कार मिला मृत्युपरांत, मतलब जब इनकी मृत्यु हो गई थी उसके बाद ये पुरस्कार मिला खूंटियों पर टंगे हुए लोग, तो इसीलिए ये काफ़ी फेमस रचना बन जाती है, तो ये भी याद रखना सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की। फिर उन्नीस सौ चौरासी का मिला है रघुवीर सहाय को, लोग भूल गए हैं। फिर उन्नीस सौ पिचासी निर्मल वर्मा कब्बे और काला पानी पे मिला है इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार। फिर उन्नीस सौ छियासी का मिला केदारनाथ अग्रवाल को, उनकी कहानी अपूर्वा। फिर उन्नीस सौ सतासी पे मिला श्रीकांत वर्मा को मगध पे। फिर उन्नीस सौ अट्ठासी नरेश मेहता, उनकी रचना अरण्य पे। फिर उन्नीस सौ नवासी को मिला केदारनाथ सिंह, केदारनाथ सिंह की यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गई थी, इनकी रचना अकाल में सारस, अकाल में सारस ये याद रखना, अकाल में सारस किसकी है? केदारनाथ सिंह की। फिर उन्नीस सौ नब्बे को मिला शिव प्रसाद सिंह नीला चांद के लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार। फिर उन्नीस सौ इक्यानवे में मिला गिरिजा कुमार माथुर, गिरिजा कुमार माथुर की काफ़ी फेमस है मैं वक्त के हूँ सामने, ये भी काफ़ी बार ग्रुप सी के पेपर में पूछी गई रचना है। फिर उन्नीस सौ बयानबे में गिरिजा कुमार किशोर को मिला है ढाई घर के लिए। फिर उन्नीस सौ तिरानबे में विष्णु प्रभाकर जी को मिला अर्धनारीश्वर, इनकी रचना है। फिर उन्नीस सौ चौरानबे में मिला अशोक वाजपेयी जी को कहीं नहीं वहीं, ये इनकी रचना है कहीं नहीं वहीं। फिर उन्नीस सौ पचानबे में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला कुंवर नारायण जी को, इनकी कृति कोई दूसरा नहीं। फिर उन्नीस सौ छियानबे को मिला सुरेंद्र वर्मा मुझे चांद चाहिए। फिर उन्नीस सौ सत्तानबे को मिला लीलाधर जगूड़ी जी को, इनकी रचना अनुभव के आकाश में चांद, अनुभव के आकाश में, यहाँ पे को हो रखा तो इसको के पढ़ना, अनुभव के आकाश में चांद काफ़ी फेमस है, काफ़ी बार पेपरों में आती है। अनुभव के आकाश में चांद किसकी रचना है, तो वो है लीलाधर जगूड़ी जी की। फिर उन्नीस सौ अट्ठानबे में मिला अरुण कमल को नए इलाके में, इनकी रचना है नए इलाके में। फिर उन्नीस सौ निन्यानवे में मिला विनोद कुमार शुक्ल को दीवार में एक खिड़की रहती है। फिर जो 2000 का मिला मंगलेश डबराल जी को, मंगलेश डबराल जो कि उत्तराखंड के कवि थे, हम जो देखते हैं, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको भी ध्यान रखना। हम जो देखते हैं, हम जो देखते हैं किसकी है? मंगलेश डबराल। या ऐसा याद रखना कि मंगलेश डबराल जी जो देखते थे, ऐसे में याद रह जाएगी। फिर 2001 का भी है, अलका सरावगी को मिला, इनकी रचना है कली कथा वाया बाईपास। दोस्तों ये जो लेखिका है इनकी रचना काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी चांस है इनके आने की, क्योंकि बहुत कम लेखिका है जिनको पुरस्कार मिला है। जितनी भी है तीन चार, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है कि इनको हमने याद रखना ही है। तो अलका सरावगी जी की रचना है कलिकथा वाया बाईपास, ठीक है। फिर 2002 का मिला राजेश जोशी को दो पंक्तियों के बीच के लिए। फिर 2003 में मिला कमलेश्वर, कमलेश्वर की काफ़ी फेमस रचना है कितने पाकिस्तान। 2004 का मिला है वीरेंद्र डंगवाल को दुष्चक्र में सृष्टा, ये भी याद रखना, दुष्ट चक्र में सृष्टा। फिर 2005 का मिला मनोहर श्याम जोशी जो कि उत्तराखंड के साहित्यकार थे, उनको मिला क्याप। क्याप भी काफ़ी फेमस है, क्याप याद रखना मनोहर श्याम जोशी जी की है, 2005 में मिला, ये भी याद रखना यहाँ से। फिर 2006 को मिला ज्ञानेंद्र पति को, इनकी रचना संशयात्मा। फिर जो 2007 का ज्ञानपीठ साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला वो है अमरकांत जी को, इन्हीं हथियारों से। फिर 2008 का गोविंद मिश्र को कोहरे में कैद रंग। फिर है 2009 को कैलाश वाजपेयी जी को हवा में हस्ताक्षर। नेक्स्ट है दोस्तों 2010 को उदय प्रकाश को मिला मोहन मोहनदास के लिए। फिर 2011 का साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला काशीनाथ सिंह को रेहन पर रघु, ठीक है, ये भी याद रखना। 2012 का पुरस्कार मिला चंद्रकांत देवताले को पत्थर फेंक रहा हूँ, ये इनकी रचना थी पत्थर फेंक रहा हूँ। फिर 2013 का मृदुला गर्ग, मृदुला गर्ग मैंने बताया कि तीन चार लेखिका है जिन्हें पुरस्कार मिला, तो इनकी जिस रचना पे मिली वो भी काफ़ी चांस होते हैं उसके आने के लिए। तो मृदुला गर्ग जी की रचना है मिलजुल मन, माँ माँ से याद रखना मृदुला का मिलजुल, ठीक है, माँ माँ से याद रखना। इनकी रचना साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित की गई थी। फिर है 2014 का रमेश चंद्र शाह, इनकी रचना है विनायक। फिर है 2015 का मिला है रामदरस मिश्र को आग की हँसी। दोस्तों ये जो लास्ट के है तो इन्हें आप याद रखना क्योंकि लास्ट लास्ट के पूछे जा सकते हैं। फिर 2016 का नासिरा शर्मा, ये भी याद रखना, नासिरा शर्मा को मिला है परिजात पे। फिर है दोस्तों 2017 का रमेश कुंतल मेघ को मिला विश्व मिथक सरित सागर। रमेश कुंतल मेघ की रचना है विश्व मिथक सरित सागर।
2018 का मिला है चित्रा मुदगल को। चित्रा मुदगल को मिला है पोस्ट बॉक्स नंबर 203 नाला सोपारा, इनकी है ये उपन्यास, ठीक है। दोस्तों ये बहुत महत्वपूर्ण है कि चित्रा मुदगल की रचना पोस्ट बॉक्स नंबर 203 नाला सोपारा है, ये भी याद रखना, इसके भी चांस है आने के। फिर अभी 2019 का जो मिला नंद किशोर आचार्य को, छिलते हुए अपनों को, छिलते हुए अपनों को, ये 2019 का लास्ट साहित्य अकादमी पुरस्कार है जो नंद किशोर आचार्य जी को मिला। तो दोस्तों ये थे महत्वपूर्ण साहित्य अकादमी पुरस्कार 1955 से लेकर 2019 तक। दोस्तों अगर आप ये रचनाएँ पूरी याद कर लेते, इनके लेखक पूरे याद कर लेते तो समझ लो आपने हिंदी पर विजय प्राप्त कर ली। अगर ये आपको नोट्स अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना। और दोस्तों ये जो रचनाएँ हैं ये हर पेपर में पूछी जाती है। ग्रुप सी हो गया, C T T T T हो गया, बी डी हो गया, वन डे, जितने भी पेपर होते हैं सब में आने के चांस हैं इनके। तो thank you, thank you so much and bye bye friends.